Hello viewers, welcome back to my educational activity studies channel. आज के इस वीडियो में पटबहार हिंदी चतुर्थ श्रेणी यह पुस्तक पढ़ाने वाली हूँ। पढ़ाने शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बता दूँ कि सूची पत्र में यह जो पहला पार्ट से लेकर छब्बीसवां पार्ट तक है, ये सारे कविता और कहानी का जो भी वीडियो है वो सारा मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है। तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट पे जाकर ये सारा कविता और कहानी का वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं ये सारे वीडियो का लिंक दे दूँगी। तो आज शुरू करेंगे paheli jagdish josi इस कहानी का प्रश्न उत्तर। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि part 1 की वीडियो में कुछ प्रश्न उत्तर यानी कि प्रश्न 1 से लेकर यहाँ तक मैंने करा दिया है। आज part 2 के वीडियो में करेंगे प्रश्न नंबर 5 से। तो जैसा कि आप देख सकते हैं प्रश्न नंबर 5 से ये जो पेज है इसमें बहुत कलर गिरा हुआ है, इसलिए मुझे ये सारा प्रश्न है इसका उत्तर और प्रश्न मुझे एक कॉपी में लिखना पड़ा है। तो मुझे इसलिए बहुत टाइम लग गया, इसलिए लेट हो गया ये वीडियो छोड़ने में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। तो प्रश्न है 5, इस पाठ में ऐसे अनेक शब्द हैं जो योजक चिन्ह से युक्त है। तो योजक चिन्ह किसे कहते हैं? ये जो चिन्ह ब्रैकेट के अंदर देख पा रहे हैं आप सब, इसे योजक चिन्ह कहते हैं। जैसे यहाँ पे बार बार, तो बार बार के बीच में ये जो चिन्ह है इसे योजक चिन्ह कहते हैं। कहानी में ऐसे कितने शब्द और हैं उन्हें खोजकर वाक्य में भरो। तो कहानी में ऐसे और कितने शब्द हैं उसे खोजकर हमें लिखना है। मतलब कि जैसे बार बार इसके बीच में ये जो योजक चिन्ह है इस तरह का लिखा हुआ और कहानी में कितने सारे हैं उसे खोजकर हमें लिखना है। तो चलिए अब इसका उत्तर देख लेते हैं। तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं कि उस पेज पे कलर गिरने के कारण से मुझे ये पूरा कॉपी में लिखना पड़ा है। तो जैसे कि वहाँ पे एक करके दिखाया गया था बार बार, उसी तरह हमें कहानी में मिला है गुटर गु, तो बीच में ये योजक चिन्ह है। उसके बाद है घुमा घुमा कर, उसके बाद है अलग, ये चिन्ह है, ठीक है। उसके बाद फिर अलग, उसके बाद है काले काले, उसके बाद है लुका छुपी, उसके बाद है टर टर, उसके बाद है धीरे धीरे, गर्म गर्म, जगह जगह, नन्हे नन्हे, तरह तरह, रंग बिरंगी, कैसे कैसे, थकी मंदी, इधर उधर, अपने अपने। तो ये सारे शब्द हमें कहानी से मिले हैं जो कि योजक चिन्ह से चिन्हित है। प्रश्न नंबर छः, ध्वन्यात्मक ध्वनि से जुड़े शब्दों का प्रयोग करते हुए वाक्य बनाओ। तो हमें यहाँ पे ध्वनात्मक शब्द से जुड़े हुए शब्दों का प्रयोग करना है और वाक्य बनाना है। तो जैसे कि यहाँ पे है छी छी, गुटर गु, ट्र ट्र और झी झी। तो इन चारों शब्दों से हमें वाक्य बनाना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं छी छी, अगर हम इसे ध्वनात्मक शब्द से जुड़े बनाएंगे तो ये होगा छी छी करते हुए क्या कहती है चिड़िया। उसके बाद था गुटर गु, कबूतर गुटर गु की आवाज़ निकालते हैं। उसके बाद है टर टर, मेंढक टर टर आवाज़ करती या करता है। उसके बाद था झी झी, झिंगुर रात में झी झी करता है। प्रश्न नंबर सात, ध्वनात्मक शब्द जिनसे जुड़े हैं उनका नाम लिखो। जैसे ची ची से क्या जुड़ा हुआ है, टर टर से क्या जुड़ा हुआ है, उसके बाद गुटर गु से क्या जुड़ा हुआ है, उसके बाद फिर झी झी से क्या जुड़ा हुआ है। तो आइए इस प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं। इस प्रश्न का उत्तर है ची ची का चिड़िया, गुटर गु का कबूतर, टर टर का मेढक और झी झी का झिंगुर। तो इस तरह से हमें ये सब उत्तर को लिख लेना है। अब आते हैं प्रश्न नंबर आठ, समान प्रतीत होने वाले सब युग्मों को देखो, अब इनके अर्थ को खोजो, लिखो और समझो। तो यहाँ पे लिखा है तुम्हें लिखना था और तुमने जो लिखा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है दिशा, तो इसमें तालवी स में आ की मात्रा है और यहाँ पे दांती स में आ की मात्रा है। तो यहाँ पे जैसे बताया गया है कि तुम्हें लिखना था और तुमने यह लिखा, इस तरह से यहाँ पे है बास, शाम और बाहर। तो आइए इसका उत्तर देख लेते हैं। तो यहाँ पे है दिशा, यह दिशा का अर्थ क्या है कि किसी स्थान या बिंदु तक ले जाने वाली रेखा उसने दूसरी दिशा में देखा। तो यह दिशा है क्या, दिशा जो रास्ते हमें दिशा दिखाती है वह दिशा के बारे में है। और ये दिशा है मल त्याग करने की क्रिया, पैखाने जाना, झाड़ा फिरना। तो यह दिशा का मतलब ये हो गया। तो तुम्हें लिखना था यह और तुमने लिख दिया है यह, ठीक है। उसके बाद था बास, तो क्या लिखना था, लिखना था ये तिनके की जाति का एक लंबा सीधा गिरहदार पौधा। तो यह लिखना था और हमने क्या लिखा, निवास, बास स्थान, ठीक है। उसके बाद है शाम, तो यहाँ होगा रात्रि और दिवस के मिलने का समय, सांझ समय या संध्या। और यहाँ पे होगा विरोधी या विपक्षी को मीठी तथा संतुष्ट करने वाली बातों द्वारा अपने पक्ष में करने की नीति।
उसके बाद था बहार, तो यह बहार का होगा बसंत ऋतु जैसे फूलों की बहार, आनंद प्रफुल्लता। और इस बहार का है सीमा के पार, जैसे मकान के बाहर अलग। तो एक ही शब्द है दोनों, लेकिन दोनों का अर्थ अलग अलग है, तो ये शब्द है इस प्रकार। प्रश्न नंबर नौ, वर्ण विच्छेद करो। अलग, कजरी, रिमझिम और चक्कर। तो इसका वर्ण विच्छेद देख लीजिए आप, इस तरह से करना है। का वर्ण विच्छेद मैंने किया है, रिमझिम का किया है, कजरी का किया है, चक्कर का किया है। तो इस तरह से आप वर्ण विच्छेद को लिख लें। प्रश्न नंबर दस, नीचे दिए गए संज्ञा और विशेषण की जोड़ियों को उनके शुद्ध रूप में उनके नीचे लिखो। सुहावनी दूध, गर्म पौधा, कमजोर सूरज, सूखी धूप, लाल घास। तो आइए इसका उत्तर देख लेते हैं। सुहावनी दूध, इसका होगा सुहावनी धूप। गर्म पौधा, इसका होगा गर्म सूरज। कमजोर सूरज, इसका होगा कमजोर पौधा। सूखी धूप, इसका होगा सूखी घास। लाल घास, इसका होगा लाल सूरज। तो इस तरह से इसका उत्तर कर लेना है। प्रश्न ग्यारह, अशुद्ध शब्दों को उनके शुद्ध रूप में लिखो। धूप, धूरी, कबूतर, टेढ़ी, झिंगूर। इस प्रश्न का उत्तर कुछ इस प्रकार है। धूप, तो यह इस तरह से लिखना है धूप। उसके बाद यह है घूरी, तो इसे इस तरह से लिखना है घूरी। कबूतर, तो इसे इस तरह से कबूतर लिखना है। उसके बाद यह है टेढ़ी, तो यह होगा टेढ़ी। ये झिंगूर, तो इस तरह से झिंगूर लिखना है। तो मात्रा की हेर फेर हुई है, इस तरह से लिख लेना है। प्रश्न नंबर बारह, मौसम की विभिन्न विशेषताओं को लिखो, एक कर दिया गया है। मौसम का नाम गर्मी, उसकी विशेषता गर्मी पड़ती है। पहनावा वस्त्र सामान, हल्का सूती वस्त्र और पंखा। मिलने वाले फलों का नाम आम, जामुन, तरबूज। तो ये बताया गया है। इसी तरह हमें और मौसम का नाम लिखना है जो हमें इस कहानी में मिला है, तो वो है ठंडा। उसकी विशेषता क्या है? ठंडा पड़ती है, यानी कि हमें सर्द लगता है, ठंडा लगता है। पहनावा वस्त्र समान है, तो मोटा वस्त्र पहनते हैं, स्वेटर, ऊनी कपड़े और कंबल। और मिलने वाले फल है संतरा, अंगूर, सेब और भी बहुत सारे फलों का नाम है। उसके बाद लिखा है मौसम का नाम बरसात, उसकी विशेषता बारिश होती है। और पहनावा वस्त्र सामान्य, तो हल्का सूती वस्त्र, छाता, रेनकोट, ये सब हम लोग सामान लेते हैं। और मिलने वाले फलों का नाम है अनार, अमरूद, लीची और भी बहुत सारे फल मिलते हैं। अब आते हैं प्रश्न नंबर तेरह, जरा सोचो और पाठ से सूरज के अलग अलग खेलों को खोज कर लिखो। जैसे कि यहाँ एक ठो करके बताया गया है, धरती पर दिन और रात बनाने का खेल। तो उसके बाद मैंने यहाँ लिखा है, धरती पर सूरज हर रोज पूर्व दिशा से उगता है और शाम को पश्चिम दिशा में अस्त होता है। कभी सूरज बेहद गर्म होता है तो कभी बहुत सुहावना।
सूरज निकलते ही फूल का खिलना, ठीक है, तो ये सारे सूरज का पृथ्वी पर खेल है। प्रश्न नंबर चौदह, तुमने गर्मी से बचने के लिए भैंसों को तालाबों में बैठा देखा होगा। गर्मी से बचने के लिए तुम क्या-क्या करोगे, लिख कर बताओ। तो मैंने यहाँ पे छोटे से वाक्य लिखे हैं, तुम लोग अपनी भाषा में भी लिख सकते हो। मैंने यहाँ लिखा है, गर्मी से बचने के लिए दिन भर में बहुत सारा पानी पिएंगे, ज़्यादा तेल मसाला खाने से परहेज करेंगे, फल और हरी साग सब्जी खाएंगे, साफ वस्त्र सूती का पहनेंगे, रोज नहाएंगे। तो आप सब अपने हिसाब से भी आप सोच समझकर और भी कुछ लिख सकते हैं। प्रश्न पंद्रह, खाली स्थानों को बॉक्स में दिए गए उचित शब्द से भरो। तो यहाँ बॉक्स में शब्द है मौसम, दिन रात, बादल और जीवित। तो प्रश्न पंद्रह का एक, पृथ्वी की अपनी धुरी पर घूमने के कारण डैश होता है। तो पृथ्वी की अपनी धुरी पर घूमने के कारण दिन रात होता है। तो हमें यहाँ पे लिखना है दिन रात होते हैं। पृथ्वी की अपनी धुरी पर घूमने के कारण दिन रात होते हैं। पंद्रह का दो, सूरज के चारों ओर घूमने के कारण पृथ्वी में अलग अलग क्या होते हैं? मौसम। ठीक है, तो यहाँ पे लिखना है मौसम। उसके बाद प्रश्न पंद्रह का तीन, अगर सूरज नहीं होता तो कोई भी प्राणी नहीं रहता। क्या नहीं रहता? जीवित नहीं रहता। तो यहाँ पे उत्तर होगा जीवित नहीं रहता। पंद्रह का चार, सूरज की गर्मी पाकर ही जल भाप में बदलकर डैश बन जाता है। तो क्या बन जाता है? बादल बन जाता है। तो इस तरह से ये चारों बॉक्स के उत्तर को हमें इस खाली स्थान में लिख देना है। अब आते हैं प्रश्न नंबर सोलह पर। वाक्य में क्यों, कहाँ, कैसे, किससे, कब, कौन, क्या आदि लगाकर प्रश्नवाचक वाक्य बनाओ। प्रश्नवाचक वाक्य जिसे बनाना है वो सारे वाक्य है। muniya आगे उड़ चली, ब्रैकेट में है कहाँ। सूखे मैदान घास से भर जाते हैं, ब्रैकेट में क्यों और किससे लगाकर हमें प्रश्नवाचक बनाना है। दोपहर में धूप बहुत तेज होती है, कब, तो ये हमें इसको लगाकर बनाना है प्रश्नवाचक। रास्ते में muniya को एक कबूतर मिला, ब्रैकेट में है क्या और कौन। तो आइए चलते हैं इसका उत्तर देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ उत्तर लिखा हुआ है। सोलह का एक, muniya आगे कहाँ उड़ चली। प्रश्न सोलह का दो, सूखे मैदान घास से क्यों भर जाते हैं। प्रश्न सोलह का तीन, दोपहर में कब धूप बहुत तेज होता है। सोलह का चार, क्या रास्ते में muniya को एक कबूतर मिला। तो इस तरह से हमें इस वाक्य को ये सारे आ, क्या, किससे, कब, ये सारा यूज कर कर इस्तेमाल कर हमें प्रश्नवाचक वाक्य बनाना है इस तरह से। अब आ गए हैं दूसरा पेज, प्रश्न नंबर सत्रह पर। पाठ के वाक्यों से कर्ता और क्रिया शब्द को छांट कर लिखो। तो जैसे कि यहाँ पे है कर्ता और क्रिया, तो हमें कर्ता और क्रिया को लिखना है। सूरज पूर्व दिशा से उगता है, तो यहाँ पे कर्ता है सूरज और क्रिया है उगता। उसके बाद सरोवर में हंस तैर रहा था, तो यहाँ पे कर्ता है हंस और क्रिया है तैर।
यानी कि तैरना। पृथ्वी अपनी धुरी पर गोल घूमती रहती है, तो यहाँ पे कर्ता है पृथ्वी और क्रिया है घूमती यानी कि घूमना, जो सूरज घूमती है वह। पक्षी अपने बसेरों की ओर लौट रहे थे, तो पक्षी यहाँ पे हो गया कर्ता और लौटना हो गया क्रिया। पक्षी अपने बसेरों की ओर लौट रहे थे, पक्षी कर्ता और लौटना क्रिया। तो इस तरह से इसे लिख लेना है। उसके बाद आते हैं प्रश्न नंबर अठारह पर। दिए गए अनुच्छेद को पढ़ो और निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर लिखो। हंस ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, muniya तुम बड़ी भोली हो, देखती नहीं सुबह की धूप में कमल के फूलों में कैसी बहार आ गई है। इन खिले हुए कमलों को देखकर किसे खुशी नहीं होगी। तो यह छोटी सी अनुच्छेद है, इसमें से ही हमें ये प्रश्न का उत्तर लिखना है। तो अठारह का एक का जो प्रश्न है, muniya को भोली किसने कहा? इसका उत्तर है muniya को भोली हंस ने कहा। अठारह का दो, कमल के फूल में बहार किससे आई? इस प्रश्न का उत्तर हुआ कमल के फूल में बहार धूप से आई। अठारह का तीन, खिले हुए कमल को देखकर कौन खुश होंगे? तो इसका उत्तर है खिले हुए कमल को देखकर किसे खुशी नहीं होगी। उसके बाद प्रश्न है अठारह का चार, खिले हुए कमल को देखकर खुशी क्यों होती है? तो इस प्रश्न का उत्तर है क्योंकि खिले हुए कमल बहुत सुंदर लगते हैं देखने में, इसलिए देखकर खुशी होती है। तो इस तरह से ये सारा उत्तर लिख लेना है। अब आते हैं प्रश्न नंबर उन्नीस, पाठ से विभिन्न नाम वाले शब्दों को खोजो और लिखो। पशुओं का नाम हमें पाठ से मिला है गाय और मेंढक। पक्षियों का नाम लिखा है चिड़िया, उल्लू, हंस, कबूतर। और कीट पतंग का नाम है झिंगुर और तितली, ठीक है। उसके बाद है देश का नाम भारत और अमेरिका। अब आते हैं सॉरी, इसके बाद यहाँ पे ऊपर लिखे गए सभी नाम को सर्वनाम कहलाते हैं। उसके बाद प्रश्न बीस, पाठ में muniya ने कहा हंस मामा, यहाँ मामा एक संबंध सूचक शब्द है, उदाहरण के अनुसार करो। जैसे मामा तो माता के भाई को कहते हैं, ठीक है। उसी तरह चाचा पापा के भाई यानी कि पिता के भाई को कहते हैं। बुआ पापा के बहन को बुआ कहते हैं, ठीक है। उसके बाद मौसी किसे कहते हैं? तो माँ की बहन को मौसी कहते हैं। दादा किसे कहते हैं? तो पिता के पिता यानी कि पापा के पापा को दादा कहते हैं। और दादी पिता के मम्मी को दादा कहते हैं, ठीक है, यानी कि पिता के माता को दादी कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये सारा उत्तर कर लेना है। तो अगर मुझसे कहीं भी भूल चूक हुई हो तो आप लोग हमें क्षमा कर दीजिए, और कहीं अगर मुझसे भूल हुई हो तो आप सब कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि कुछ आंसर गलत हुआ है तो। अब आते हैं यह प्रश्न नंबर इक्कीस पर। पाठ में आए आनंद, खुशी, गर्मी, सर्दी, ठंडा, पीलापन जैसे शब्द भाव, गुण, दशा, अवस्था आदि को बोध करा रहे हैं। अतएव ऐसे शब्दों भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। और भी उदाहरण देखो, जैसे पढ़ाई लिखाई, भलाई, खटास, बीमारी, हरियाली, कथन, बुढ़ापा, घबराहट, ममता, बचपन, उड़ान, लड़कपन आदि। तो ये सारे कुछ भाववाचक संज्ञा का उदाहरण है, ठीक है। तो ये यहाँ पे खत्म होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। प्रश्न नंबर बाईस, नीचे के दोनों चित्रों के छह अंतरों को खोज कर निकालो। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यह दोनों चित्र एक ही जैसा है, तो यह दोनों चित्र से हमें छह अंतर खोज कर निकालना है। तो ठीक है, तो जैसा कि हम देख सकते हैं यहाँ पर कि ऊपर में जो कि है छह बादल, एक दो तीन चार पाँच छः, और नीचे के छवि में है पांच बादल, एक दो तीन चार पाँच। तो यहाँ पे हमें लिखना होगा ऊपर के छवि में छह बादल है और नीचे के छवि में पाँच। उसके बाद हमें देखना पड़ेगा ऊपर के छवि में चार चिड़िया है, एक दो तीन चार, और नीचे के छवि में एक दो तीन, यहाँ पे चिड़िया नहीं है, नहीं है ना। तो हमें इस तरह से लिखना पड़ेगा कि ऊपर के छवि में चार चिड़िया है और नीचे के छवि में तीन। उसके बाद उसी तरह हमें लिखना पड़ेगा ऊपर के पतंग में देखो कोई रंग नहीं है पर नीचे के पतंग में रंग है। उसके बाद देखो यहाँ पे तीन कमल है और यहाँ पे दो कमल है। इस बॉल में देखो तीन काला रंग है और एक काले में थोड़े थोड़े सादा रंग भी है और यहाँ पर नहीं है इस बॉल में। इस तरह से लिखना पड़ेगा। और इस लड़की के फ्रॉक में दौड़ी दौड़ी दाग है और इस लड़की के फ्रॉक में नहीं है। तो छः अंतर हमें मिल गया, बादल, चिड़िया और ये कमल का फूल और इस कपड़े में जो इसका दाग है प्रिंट है और ये बॉल और पतंग के दाग। तो छः अंतर मिल गए। इस तरह से हमें यहाँ लिखना पड़ेगा ऊपर के छवि में छह बादल है और नीचे के छवि में पाँच, ऊपर के छवि में चार चिड़िया है और नीचे के छवि में तीन, ऊपर के पतंग में कोई दाग नहीं, नीचे के पतंग में दाग है, ऊपर के छवि में लड़की के फ्रॉक में लंबा डोरी दाग है, नीचे के छवि में नहीं है, ऊपर एक जगह तीन कमल है और नीचे दो है, ऊपर बॉल में तीन काला रंग है, एक काला सादा मिला हुआ है और नीचे चारों काला रंग है। तो इस तरह से इसका छह अंतर हमें खोज कर लिखना है। तो इसका उत्तर इस तरह से लिख लेना है। तो पहेली का सारा प्रश्न उत्तर यहाँ पे ख़त्म होता है। आशा करती हूँ कि आप सभी को यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।